नमस्कार दोस्तों, welcome to swing trade. इस वीडियो में हम बात करेंगे EPL Limited कंपनी के बारे में। इस कंपनी में इसेल प्रोपैक लिमिटेड कंपनी में काफ़ी गिरावट हो चुका है। क्या इस स्टॉक में बॉटम बन चुका है या तो फिर यहाँ से और भी ज़्यादा गिर सकता है ये स्टॉक, इस वीडियो में बात करेंगे। अगर किसी के पोर्टफोलियो में है तो ये स्टॉक को आगे के लिए होल्ड करके चल सकते हैं या तो फिर सेल करके निकल जाना चाहिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक, क्लिक कर लीजिएगा, जो कि वीडियो आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले और एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं फ्रेंड्स, अगर आपका पोर्टफोलियो में अगर कुछ प्रॉब्लम है या तो फिर आपको कोई स्टॉक में कुछ भी डाउट है, आप इस नंबर पे मेरे साथ में कांटेक्ट करके जरूर जुड़ सकते हैं। ठीक है, क्योंकि अभी जिस हिसाब से STOCKMARKET में बहुत बढ़िया बढ़िया स्टॉक ऑफर पे मिल रहा है, तो इमीडिएटली आपको अगर कोई गलत स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में है इमीडिएटली स्विच कर लेना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स देखिए, ईपीएल कंपनी के बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे ये जो कंपनी है 5180 करोड़ का मार्केट कैप है और इसका जो पी है अभी 23 पे है और स्टॉक का आर ओ सी 16.9 है और यहाँ पे प्रमोटर का जो होल्डिंग है 51.9% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। यहाँ पे प्रमोटर प्लेज बिल्कुल जीरो है। और यहाँ पे डेट के बारे में अगर बात करेंगे 0.41% का डेट है और इसका जब ऑल टाइम हाई के बारे में हम बात करेंगे 319 ऑल टाइम हाई है और स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 164 पे। तो ये जो कंपनी है, कंपनी करती क्या है उसके बारे में भी पहले एक बार जानकारी ले लेते हैं फ्रेंड्स। अगर हम देखेंगे तो ये जो कंपनी है ECL Propack Limited is the largest specialist packaging global company manufacturing यहाँ पे laminated plastic tube and catering, beauty cosmetics, pharma and health product oral. इसी हिसाब से अगर आप देखेंगे यहाँ पे आके देख सकते हैं इनका मेनली फोकस जो है, इनका जो प्रोडक्ट मेनली है, और ये कंपनी ने अभी कुछ दिन पहले एक कंपनी को भी एक्वायर किया है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे the company was acquire by Blackstone group <clears throat> 2019 में यहाँ पे एक्वायर हुआ है। तो यहाँ पे कंपनी का अगर हम कस्टमर के बारे में बात करेंगे, इनका कस्टमर बेस बहुत बड़ा है, जो कि इनका जो कस्टमर है यहाँ पे प्रोक्टर एंड गैम्बल कंपनी है उनका कस्टमर, ये पूरा पैकेजिंग करते हैं। अगर टूथपेस्ट का भी बात करेंगे, यहाँ पे कोलगेट है, कोलगेट कंपनी भी इनका कस्टमर है, यूनिलीवर भी कस्टमर है, जीएसके भी इसका कस्टमर है। तो यहाँ पे जंक्शन एंड जंक्शन भी कंट्रोलर है, ये जो कंपनी है ये भी इनके कस्टमर है, और डाबर भी इनका कस्टमर है। तो यहाँ पे इमामी भी उनका कस्टमर है, हिमालय, पतंजलि, ये सब भी इसका कस्टमर है। ठीक है, और पैकेजिंग सर्विस कंपनी प्रोवाइडिंग करती है। तो यहाँ पे अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे दिसंबर का क्वार्टर में 883 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट जो सेल्स देखने को मिला है, जो कि लास्ट क्वार्टर में दिसंबर 2020 को यहाँ पे 769 करोड़ का सेल्स देखने को मिला था। सेल्स में तो इंप्रूवमेंट जरूर नजर आ रहा है। तो इस हिसाब से अगर प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, नेट प्रॉफिट में यहाँ पे 71 करोड़ का नेट प्रॉफिट था दिसंबर 2020 को। अभी अगर देखते हैं यहाँ पे 57 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे बिल्कुल नजर आ रहा है जो कि नेट प्रॉफिट ड्रॉप हुआ है। इसी हिसाब से अगर लास्ट चार क्वार्टर के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 222 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है लास्ट चार क्वार्टर में। तो यहाँ पे लास्ट चार क्वार्टर में अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे 3363 करोड़ का यहाँ पे देखने को मिल रहा है। हर एक ईयर में अगर आप बात करेंगे यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी, सेल्स भी बढ़ते जा रहा है, सेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम नेट प्रॉफिट भी देखेंगे, नेट प्रॉफिट में यहाँ पे 172 करोड़ था, उसके बाद में 193 करोड़ हुआ, उसके बाद में 207 हुआ, उसके बाद में यहाँ पे 239 करोड़ देखने को मिला। तो इसी हिसाब से अगर हम रिजर्व जाके भी देखते हैं, रिजर्व भी बढ़िया से इंप्रूवमेंट हो रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे प्रमोटर एक अच्छा सा होल्डिंग दिख रहा है जो कि 51.91% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। उसके साथ में एफआई के पास में 14.95% का होल्डिंग है, डीआई के पास में 14% का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में 19% का होल्डिंग है। फ्रेंड्स अगर आज के दिन में हम देखेंगे ये स्टॉक में बढ़िया सा डिलीवरी देखने को मिला है, तो ये चीज़ मैं आपको बता दूं कितना परसेंटेज का डिलीवरी है। फ्रेंड्स अराउंड 70% का डिलीवरी आज एक स्टॉक में देखने को मिला है, बढ़िया सा डिलीवरी हम इसको मान सकते हैं। यहाँ पे क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है 1,77,000 क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है और यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है 1,24,000 क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, ठीक है। फ्रेंड्स इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक में काफ़ी सारे लड़के क्या बोल रहे हैं, काफ़ी सारे फ्रेंड्स क्या बोल रहे हैं कि ये जो स्टॉक है तो यहाँ पे मतलब ये स्टॉक में से निकल जाना चाहिए। फ्रेंड्स मुझे ऐसा लगता नहीं है ये स्टॉक में से निकल जाना चाहिए, क्योंकि कंपनी ऐसा कुछ फंडामेंटली कुछ गलत लग नहीं रहा है। और दूसरी बात है, कंपनी में अगर आपने कहीं हायर लेवल पे एंट्री कर ली है तो फिर ऐसा नहीं है कि कंपनी खराब है, ठीक है। जब करेक्शन पूरा मार्केट करेक्शन में जाता है उस टाइम पे हमारा स्टॉक भी करेक्शन जरूर होता है। जैसे मार्केट रिकवरी होगा उसके बाद में जब निफ्टी ऑल टाइम हाई पे टच करेगा उस टाइम पे हम अगर अच्छा स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में लिए होंगे तो हम इमीडिएटली वहाँ पे भी प्रॉफिट देखने को हमें मिल सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से मुझे लग रहा है यहाँ पे अगर आप देखेंगे पास्ट रिकॉर्ड के हिसाब से यहाँ पे एक बढ़िया सा वॉल्यूम आया था, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे रिकवर भी आया था। मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो आप लॉस बुक मुझे लगता है नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी कुछ भी आप डिसीजन लेंगे, बाय एंड सेल का डिसीजन लेंगे, आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह कर लीजिए, ठीक है। फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर सलाह करके स्टॉक में आप पोजीशन बनाइए, तो फिर सेल करना है तो उनसे बात करके आप इस चीज़ का एक्शन ले सकते हैं। ये एक एजुकेशनल पर्पज़ के लिए वीडियो है। फ्रेंड्स मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो आपको अगर निकलना चाहते हैं तो एक लेवल में आपको बताता हूँ, ठीक है। कंपनी फंडामेंटली कुछ प्रॉब्लम नहीं है, स्मॉल कैप कंपनी है, ये थोड़ा सा रिस्क भी हो जाता है, ठीक है। ये चीज़ हमें बिल्कुल इग्नोर भी नहीं करना चाहिए। जहाँ पे स्मॉल कैप में हम एंट्री लेते हैं वहाँ पे रिटर्न ज़्यादा होता है, रिस्क भी होता है, ये चीज़ हमें कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है फ्रेंड्स ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में है, ये जो लेवल है ना, ये लेवल हमें बिल्कुल देखने को मिल सकता है। यहाँ पे एक लेवल मैं आपको बताता हूँ, ये लेवल के ऊपर आप बिल्कुल यहाँ पे नज़र रखना चाहिए।
यहाँ पे ये जो लेवल है ना, यहाँ पे 283 का लेवल है, ठीक है, एग्जैक्ट लेवल नहीं है ये, कि ये लेवल तक आप बिल्कुल इंतजार कीजिए, मुझे लगता है ये लेवल जरूर देखने को मिल सकता है। यहाँ पे देखिए कितना कैंडल का यहाँ पे एक बेस बना था, ठीक है, यहाँ पे एक मतलब यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना हुआ है, मुझे लगता है ये स्टॉक फिर से वहाँ पे रेजिस्टेंस ले सकता है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस बना है, ठीक है, उससे पहले भी देखेंगे यहाँ पे भी एक सेम टाइप में रेजिस्टेंस बना है। मुझे ऐसा लगता है ये जो स्टॉक है यहाँ पे 283 का लेवल फिर से यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो यहाँ से कितना परसेंटेज का गेन यहाँ पे बचा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो यहाँ से एक पोटेंशियल बचा हुआ है ये स्टॉक में, अराउंड 72% परसेंटेज का पोटेंशियल बचा हुआ है ये स्टॉक में। तो इस हिसाब से अगर आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है तो ये लेवल तक जरूर आप इंतजार करना चाहिए। मेरे हिसाब से कंपनी कोई बुरा नहीं है, आपको इमीडिएटली लॉस बुक करने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप बने रहेंगे तो सिक्स मंथ्स में हो सकता है या तो फिर थ्री मंथ्स में हो सकता है, ये अपना टारगेट यहाँ पे अचीव जरूर हो सकता है। लेकिन कोई भी स्टॉक में से आप निकलना है, सेल करना है या बाई करना है, अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए। फिर भी अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं व्हाट्सअप में, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस हिसाब से आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। और एक बताऊं फ्रेंड्स, इस हिसाब से STOCKMARKET में जैसे करेक्शन होता है, कोई भी स्टॉक आप बाई करके चलते हैं, इमीडिएटली स्टॉक में किसी भी रीजन से, ग्लोबल की रीजन हो या तो फिर कुछ भी रीजन की वजह से STOCKMARKET में जैसे करेक्शन होता है, उस टाइम पे आप पैनिक मत कीजिए, ठीक है। मार्केट में हमेशा मार्केट नीचे जा सकता है, लेकिन मार्केट कभी नीचे रह नहीं सकता है। आप कोविड के टाइम पे भी आपने देखा होगा STOCKMARKET तो नीचे जरूर गया था, उस टाइम पे लगता था ऐसा था कि देखिए सब बर्बाद हो जाएगा, हमारा पोर्टफोलियो पूरा ये हो जाएगा, ऐसा लग रहा था। ऐसा भी हुआ हमारे साथ में, six month seven months eight months तक हमने देखा है, अपना पोर्टफोलियो को पूरा रेड में देखा है, लेकिन उसके बाद में मार्केट फिर से शार्प रिकवरी भी किया है, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं है कि मार्केट हमेशा के लिए रुक सकता है, ऐसा हो सकता है हमारे साथ में कभी कभी एक साल के लिए या तो फिर सिक्स मंथ्स के लिए STOCKMARKET एक कंसोलिडेशन जोन में नीचे जाके रह सकता है, लेकिन मार्केट हमेशा के लिए वहां पे नहीं रहेगा, फिर से market life time high achieve करेगा। तो इसीलिए हमेशा मैं आप सबको बताता हूँ, कोई भी बोरोइंग मनी से STOCKMARKET में इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। ओनली हमारे पास में जो सरप्लस मनी है उसी को हम इन्वेस्टमेंट करेंगे या तो फिर swing trade करेंगे और बढ़िया सा गेन लेंगे। मैं कभी क्यों नहीं बोलता हूँ कि इंट्राडे करेंगे, एफ एन ओ करेंगे, ये सब क्यों नहीं बोलता हूँ कि क्यों नहीं बोलता हूँ कि मार्जिन में हम करेंगे, ऐसा इसीलिए नहीं बोलता हूँ कि कभी कभी मार्केट में सिनारियो ऐसा हो सकता है। क्योंकि जब मैंने वीडियो स्टार्ट किया था, जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था शुरुआत में, इससे two three months completely completely काफ़ी सारे स्टॉक में टारगेट अचीव हो रहा था, ठीक है ना। उस टाइम पे मेरा एक मेरा एक खुद का फ्रेंड था, मेरा एक बहुत बड़ा क्लोज फ्रेंड था, उसने मुझे एक चीज़ बताया था कि अगर ऐसा है तो फिर मैं एक काम कर सकता हूँ ना, मैं एक काम कर सकता हूँ, होम लोन लेके तो वो पैसे को STOCKMARKET में इन्वेस्टमेंट करके यहाँ पे थर्टी परसेंट तो यहाँ पे सी कमाई लेते हैं, तो वहाँ पे होम लोन का जो लोन रहेगा तो उसका पेमेंट करके मुझे बढ़िया सा प्रॉफिट हो जाएगा। मैंने कहा कभी ऐसा होता नहीं है, हम जो सोचते हैं ना, हम तो बहुत कुछ सोचते हैं, लेकिन ऐसा कभी अक्सर होता नहीं है। अगर ऐसा होता तो हर कोई ऐसा करने लग जाता, ठीक है।
तो इसीलिए मैं शुरू में से आपको बोला हूँ, जब भी चैनल ओपन किया हूँ शुरू में से आपको बोला हूँ, हम सरप्लस मनी में STOCKMARKET में ट्रेड करेंगे, ठीक है। हम कोई भी बोरोइंग मनी से STOCKMARKET में इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, ट्रेडिंग नहीं करेंगे। हमें थर्टी टू फोर्टी परसेंट हमें अचीव कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो अगर आपको पसंद आया फ्रेंड्स, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो में।